ताकि आप लोगों को भी पता चल सके कि मेरा ये टॉपिक क्या है, ये मैं ट्रायल बेसिस पे मैं कर रहा हूँ, जो कि सामल्टरनेसली दोनों चैनल पे चल रहा है, मेरा फेस्बुक का पेज है CSC2020 वहां पर भी चल रहा है और यहां पर भी चल रहा है, तो इसी चीज को मैं आ आप लोग मेरे टेलिग्राम चैनल से भी जुरे रहिएगा टेलिग्राम चैनल में मैं हमेशा इंटिमेंट करता रहता हूँ कि हमारा क्लास चालू होने वाला है वीडियो अपलोडेड है या वीडियो अपलोड किया गया है and that will help you out all the time for your study है ना and for now and Sanjay sir you always give your contribution to this channel so that this channel may grow more and more thank you thank you very much तो चली हम लोग देखते हैं आज का लेशन जो है वो मैंने sugar industries in बिहार के बारे में discuss करना चाहता था तो उसी के उपर आप लोगों का requirement भी था काफी YouTube जो follow करते हैं हमें subscribe करके हैं हमारे चैनल को उन्होंने भी इसके regarding कुछ बता भूचा था कि इस तर कुछ latest data provide किया जाए तो अच्छा रहेगा तो मैं आपको historical aspect से आपको कुछ बताना चाहता हूँ चलिए यह है बिहार के sugar industries के बारे मैं बता दूँ कि बिहार के sugar industries की बात अगर करते हैं तो आज भी बिहार में sugar का expense sorry production large scale पे हो रहा है कहीं भी आप जाएंगे तो आज भी sugar cane उहां पे produce किया जा रहा है but unfortunately कुछ ऐसे से problems आते हैं जिसको कि हम लोग sort out नहीं कर पाते हैं या political problem कह सकते हैं या agricultural problem कह सकते हैं या climatic problem कह सकते हैं that is a different one but I would like to tell you that बिहार कभी sugar ball के नाम से जाना जाता था sugar ball के नाम से जाना जाता था अगर आप लोगों ने देखा होगा पढ़ा होगा तो बिहार is always known for sugar ball right और ये sugar ball इसलिए बोला जाता था क्योंकि अगर independence से पहले की बात करते हैं तो बिहार में करीब करीब वन थर्ड सुगर का production हुआ करता था across the country बूरे इंडिया में सबसे ज्यादा बिहार में ही production होता था sugar industry से और उसका existence आज भी देखेगा बिहार के लगभग सारे districts में sugar cane का production किया जाता है irrespective of their productivity, irrespective of their aerial coverage या irrespective of labor utilization या resorting of the labor है न तो sugar ball के नाम से जाना जाता था बिहार जहां पर one third sugar industries exist करता था और उसकी productivity भी बहुत high था और अगर देखेंगे कि recovery percentage जिसमें होता था जिसे रस का निकलना जिसे आज के देखेगा कि उत्तर परदेश में भी sugar cane बहुत होता है बेटर है जबकि production के मामले मुतर परदेश के position ज्यादा अच्छा है ज्यादा production भी है however as far as recovery percentage is concerned recovery percentage के मामले में अगर देखेंगे तो बिहार का आज के डेटी में लगबग 10% है लगबग 10% है right recovery percentage मतलब जो रस होता है उसमें जो material चाहिए हमें productivity के लिए वो नहीं मिल पाता है properly right तो यह बिहार का status था before independence और after independence भी no doubt कि यह industry continue रहा meals बहुत सारे थे लेकिन धीरे धीरे slow and steady जिसको बोलता है न slow and steady wins the race तो यहाँ slow and steady lose the race हो गया बिहार के respect में बिहार में सबसे पहला sugar industries की बात करते हैं तो 1903 में setup किया गया था सारान district के महरारा में अब आप इसको मैं इसलिए highlight कर रहा हूँ कि आप map में इसको locate करने की है just try to make it technical and scientific okay so महरारा सारन में महरारा सारन district है सारन district अगर map की बात करते हैं तो आप देख लिए सारन district यहाँ पर है इस district में इसका location है और यहीं पर महरारा है और उहीं पर सबसे पहले 1930 में इसका setup हुआ था राइट बिहार state sugar corporation का नाम आपने सुना होगा जिसका setup 1974 में हुआ था यह सोचकर और इस target से कि बिहार का जो industrial status है sugar cane के उपर उसको improve किया जाए जो seek industry या मील्स है उसे upgrade किया जाए उसको uplift किया जाए और उसी district को उन से government के दौरा भी 1976 में nationalization या राश्टिक रंड जिसको बोलते हैं सुगर मील्स के लिए गया sugar मील्स का nationalization किया गया जिसमें अब देखेगा बन मनखी का नाम आपने सुना होगा जो पुर्निया डिस्टिक में है गोरौल का गोरौल का नाम सुना होगा जो की मुझपरपु डिस्टिक में है रयाम का जो दर्भंगा में है फिर वारसली गंच ये इससे तो आप लोग अ जाता है कि 1976 में जो nationalization हुआ था उस वक्त लगबक साथ मील को nationalize किया गया था उसके बाद फिर 77 में दो और लिया है लोहट और सक्री लोहट और सक्री जो है वो मधुवनी डिस्टिक में located है राइट उसको भी nationalize किया गया 1977 में और उसके बाद 79 80 के दसक में या 79 80 के एयर में न्यू सीबान और मोती पूर करके दो मुझभपर पूर में और न्यू सीबान ये सीबान में ये दोनों मील को nationalize किया गया बट अनफोर्चनटली अगर आज के डेट में देखेंगे तो इस आल आर क्लोज डाउन वाइंड अप हो चुका है पढ़ना हो है अना अवनीश वीडियो ऑन यूटूब एज फेस्बूक अन फेस्बूक का जो पेज है सिबिल सर्विसेज एक्जामनेशन 2020 करके फेस्बूक पेज है जहां पर ये लाइव आ रहा है और यूटूब चैनल में अगर जाएंगे तो केम लर्नी चैनल है ये केम लर्नी चैनल जो की आपको द इस्टाबलिस इंडस्ट्रीज को या मील्स को प्रोटेक्शन प्रवाइड किया जाए बट अनफर्चनेटली ये नहीं संभव हो पाया है और आज भी हमारा सूगर इंडस्ट्री उसी तरह से संगर्ज कर रहा है जिस तरह से पहले कर रहा था करेक्ट आज की डेट में इस नहीं से नहीं से जो प्रइबेट सेक्टर में काम कर रहे है दो ही बचे यह का आज स intend को मैं इसलिए है आईलैट कर रहा हूं कि तब की आप लोगों को यह पता चल जाय कि स्टेटस आज क्या स्टेटिस है की हम सूगर मील है टोटल ग्यारा सूगर मील है जो पब्लिक सेक्टर में सिर्फ दो है बाकि नौ जो है वो कहां पे है प्राइबेट सेक्टर में इसके बारे में भी हम डिसकस करें है कि वो नौ सेक्टर जो बिहार में अभी ऑन अपरेशनल है वो कहां पे है और कौन सा है तो यहां तक मैं आप नाम देख रहे हैं यहाँ पर वो सब के सब आज के डेट में नौन वर्किंग हो गया है सब के सब नौन वर्किंग हो गया है और अब जो बचा हुआ है टोटल 11 है जिसमें दो ही पबलीक सेक्टर में काम कर रहा है अगे यह जो वारबर इस चीज़ को आप बार बार देखेगा कि जैसे हम लोगों ने देखा कि महरोरा जो है सारन में है वहाँ पे 1903 में सब से पहले सूगर मील का इस्टेब्लिशमेंट हुआ था बिहार में सब से पहले सबसे पहले सूगर मील का इंडिस्ट्री उसके बाद आज की रेटिम देखेगा तो वेस्ट चंपारन इस चंपारन गुपाल गंज सीवान मतलब बेसिकली कह सकते हैं कि नौर्थ वेस्टरन पार्ट और बिहार इस फुली डेभोटेट फॉर सूगर के प्रोडक्शन और आज बिहार का मेजर प्रोडक्टिविटी जो है नौर्थ वेस्टरन पार्ट में है और थोरा सा अगर देखेंगे तो इस पार्ट में भी है जो बेगुसाय समस्ती मुझपर पूर बैसालिरिस्टिक में है अगर इसे हम डाइगराम या ये मैप में दिखाएं तो इसे हाइलाइ चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग इस चीज को थोरा सा हम हाइलाइट करते हैं ये देखें बिहार के गबर्मेंट का साइट है बिहार.nick.in करके जो साइट है उसमें इंडेस्टियल के बारे में मैं सर्च मार रहा था तो वहीं पर ये साइट दिया हुआ है जहां पर VAC इस चीज को अगर आप देखेंगे तो यहां पर चीज उपड़ वाला यहां पर दिखेगा कैसे बेशचंपारन है इस सीबान है गुपाल गंज है लगबग सारे डिस्टिक्स में आपको यहां पर देखने को मिल रहा होगा है इसका मतलब क्या हुआ यह अगर मैप को नह पीचे देखेंगे तो कैमूर है, रोहतास है, बकसर है, सिवान है, भोजपूर है, पतना है, जहानाबाद है, और अंगाबाद गया नबादा, मतलब लगबग सब 38 डिस्टिक्स हम लोग देख रहे हैं, तो टोटल 38 डिस्टिक्स में देखने को मिल रहा है, है ना, तो ये सार तीन यहाँ पे दिख रहा है, दो यहाँ पे दिख रहा है, फिर यहाँ पे तीन दिख रहे हैं, फिर यहाँ पे एक दिख रहा है, फिर यहाँ पे सितामडी में दिख रहा है, और फिर एक समस्तिपूर में दिख रहा है, तो कितने हो गए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छ पब्लिक सेक्टर और ये प्राइवेट सेक्टर तो इस चीज को ध्यान में रखेगा चलिए अब थोरा सा आपको कुछ डेटा के रेस्पेक्ट में आप लोगों को बता दूँ कि इसमें जो डेटा की बात आती है तो टोटल सूगर मिल जो गवर्मेंट के साइट में दिया जिस तूटी एट सूगर मिल्स है जिसमें से ग्यारा ओपरेशनल है जो कि इकॉनोमिक सरवे और बिहार में भी आप देख सकते हैं और ये ग्यारा कौन-कौन सा है तो ये देख लिए बगहा जो कि वेस्चमपारण में है अमनराज इस इट किलियर बगहा वेस्चमपारण म फिर हरी नगर वेस्चमपारण में नरकटिया गंज वेस्चमपारण गंज में मंजोलिया मंजोलिया ये भी वेस्चमपारण में सासा मूसा ये गोपाल गंज में है फिर गोपाल गंज में एक और है जो गोपाल गंज के नाम से जाना जाता है गोपाल गंज सुगर मील फि पिर रीगा का नाम आपने ने सुना होगा, रीगा या रायगा भी कहीं पर लिखा रहेगा हो सकता है, तो रीगा सितामडी में है, फिर हसनपूर समस्तिपूर में फेमस है, लोडिया वेस्ट चमपारन में फेमस है, सुगौली इस चमपारन में फेमस है, तो ये ऐसे 11 सुगर मिल्स बिहार में है जोकी वर्किंग है आज भी वर्क कर रहा है और यहीं से productivity या production देखने को मिलता है close sugar मिल्स जो है total 17 है जो की बता रहा है total sugar mils 28 है government के बिहार government के site पे आप ये देख सकता है information जिसमें से 28 में से 17 close हो गया है और 11 operational है 11 में से 9 private sector का है दो पब्लिक सेक्टर का है सूगर केन के जो कल्टिवेशन की बात करें तो जीरो 3.04 लाग हेक्टेर्स में बिहार में आज के डेट में 2018-19 का ये डेटा है इस ध्यान रखेगा 2018-19 के डेटा में आपको ये देखने को मिलेगा उसके बाद प्रोडक्शन अब सूगर केन की बात करें तो लगबग 182,00,00,00 प्रोडक्शन है उसमें रिकबरी पॉइंट अभी उसे दिखेगा तो 10.137 है मतलब क्या हुआ कि जो सूगर केन का जो प्रोडक्शन होता है उसमें जो रस की मातरा होती है जिससे सूगर बनता है उसके लिए उसका जो परसंटेज है रिकबरी वो only 10.3% है जबकि महरास्टरा और other states में इससे कहीं जादा है तो इसी चीज़ को आगे बढ़ाना है और इसी पॉइंट अभी उसे गबर्मेंट का continuously effort भी चल रहा है ये चीज़ आप लोगों को भी पता है तो ये जो चीज़ आप देख information ये आपको properly economic survey और विहार government के side से भी available होगा और ये purely authentic data है मेरा कुछ भी इसमें fabricated नहीं मैं अपने अपने से कुछ भी नहीं बनाया बस उसको data को collect करके आपके सामने present कर रहा हूं तो ये data जो है आपको हमारे youtube channel km learning channel जो है वहाँ पे भी मिल जाएगा और जब जब live class conduct होग वहाँ पे भी मैं आप लोगों को मैंसा शेर करता रहता हूं तो ये चीज आप लोग देखते रहेगा सो तीन लाख हेक्टेर में इसका cropping होता है sugar cane का production होता है या area कह सकते है coverage है जबकि total productivity पूरे area का आधा में है 182 लाक्स 182 लाख metric ton का production है और पर एक्टेर जो active production है 60.15 metric ton ह तो बेसिकली अगर आप देखें हैं कि जो बिहार कभी sugar ball के नामचे या यह क्या बलते हैं चीनी का कटोरा के तौर पर जाना जाता था आज के स्थिति में काफी पिछड गया है meals बंद हो गया है productivity कम हो गया है तो आप बता सकते हैं कि इसमें क्या reason है anybody can you imagine कि what were the reason behind that अमन, अलपेश जी, सुधीर, रंजीव, अवनीश, can you tell me that what were the reason कि बिहार आज के डेट में sugar cane के production में पीछे चला जा रहा है anybody सबसे पहले दिखिए एक चीज मैं आपको बता जेता हूँ कि आज के डेट में बिहार में जितने भी sugar meals हैं, अमन, are you there, तो जितने भी sugar meals हैं, they all are working on old machinery, old system, एदम ध्यान रखेगा, old machinery and old system पे काम कर रहा है, जो कि feasible नहीं है, आज के modern जमाने में और competition में, right, एक point, दूसरा जिसके कारण productivity भी कम होता है, और productivity के कारण कम होने के कारण वो sale का जो price आना चाहिए, वो भी नहीं आपाता है, second factor है cost of production, cost of production is also increasing day by day, आप आज के date में देखेगा inflation है, महंगाई है, उस महंगाई के कारण वोहां का production जो expenses है, जो incurred किया जाता है annually, यह हर साल वो बढ़ रहा है, बट productivity कम हो रहा है, और old machinery के use होने के कारण सुगर का भी production या productivity दोनों ही affected हो रहा है, right, third point है financial status, चुकि आप लोग देख चुके हैं कि वहां पे labor बहुत है, machinery old है, productivity कम है, तो जिसके कारण financial support जो होता है, वो भी कम है, एक तो जो engage है उस industry में, they also not wanted to, मतब दे दोंट want to invest more and more money in that, okay, and third का external party are also not coming on front to help it out to contribute, government support भी उतना effective नहीं हो पा रहा है, जितना कि इस seek industry या रोगन industry वह कह सकते हैं, mail को, अप lift करने के लिए, उठाने के लिए जरूरी होता है, correct, तो ये सारे ऐसे factors हैं, जो कि विहार के इस industry को directly impact कर रहा है, negatively, और last point ये कह सकते हैं, कि जो गन्ना का उत्पादन होता है, उसका climatic impact ये होता है कि उसकी productivity तो होती है, लेकिन उससे जो sugar का production होता है, sugar cane से, वो properly उतना नहीं हो पाता है, जितना की होना चाहिए, okay, so these are the data for sugar industries, so I hope कि आप लोगों को ये data अच्छा लगा होगा, इस points पे अगर कोई question arise होता है, तो you can raise your question, I will clear your doubt, और अगर आप मुझे follow करना चाहते हैं, तो मेरा KM Learning Channel जो YouTube पे है, उसे भी follow करते रहिए, और हमारा BPSC के लिए, BPSC and Sub Inspector के point भी उसे एक Facebook page है, वहाँ पे भी join कर सकते हैं, पलस Civil Services Examination 2020 करके, मैंने एक निया page बनाया है, जिसमें की fully educational video upload किया जाएगा, materials upload किया जाएगा, तो आप लोग interested है, तो इस Facebook page को आप लोग follow करना शुरू किजिएगा, and lastly, we deserve telegram channel है, जिसमें मैं अपने सारे live class और video के बारे में information share करता रहता हूँ, और जैसे जैसे examination नजदीक आता हूँ, इसे multiple choice, MCQs,